नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर CIVIL SERVICES में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे।
YOUTUBE में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर CIVIL SERVICES का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है।
सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना तुरंत कमेंट करके बताइए।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है स्टडी फॉर exams में। दोस्तों, आज से हम लोग सामान्य अध्ययन के इतिहास सेक्शन की एक सीरीज शुरू कर रहे हैं। इसमें हम लोग इतिहास के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे और यह आपके आगामी exam uppsc prelims, R O R O, UP triple S C junior assistant सहित सभी exams में उपयोगी साबित होगा। वीडियो शुरू करने से पहले बताना चाहता हूँ, uppsc prelims, R O R O, B O सहित हमारे कई पेड ग्रुप चल रहे हैं। अगर आप इन पेड ग्रुप जुड़ना चाहते हैं तो ये हमारे दिए गए नंबर है, इस पर कॉल या व्हाट्सएप करके जो है जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए हम वीडियो शुरू करते हैं, देखते हैं हम लोग पहला प्रश्न। यहाँ पर दो स्टेटमेंट दिया गया है, आपको सही स्टेटमेंट की पहचान करनी है। मनुष्य द्वारा सर्वप्रथम गेहूं और जौ की फसलों को उपजाने की शुरुआत की गई। सिंधु सभ्यता के समय टिन का आयात आधुनिक ईरान और अफगानिस्तान से किया जाता था। केवल एक सही है, केवल दो सही है, दोनों सही है, ना तो एक सही ना ही दो सही है। इसका जो पहला स्टेटमेंट वो आपका सही है। मनुष्य द्वारा सर्वप्रथम गेहूं और जौ की फसलों को उपजाने की जो है शुरुआत की गई थी। तो इसका जो पहला ऑप्शन है वो आपका सही है। और यह जो शुरुआत हुई थी लगभग 8000 ईसा पूर्व जो है गेहूं और जौ की फसलों को उपजाने की शुरुआत की गई थी। और यह जो है सुलेमान और किरथर पहाड़ी क्षेत्रों में जो है इसकी शुरुआत की गई थी। और यह आपके भारत के उत्तर पश्चिम क्षेत्र में जो है यह स्थित है, सुलेमान और किरथर पहाड़ी। दूसरा जो स्टेटमेंट यह भी सही है। सिंधु सभ्यता के समय टिन का जो आयात किया जाता था वह वर्तमान में जो ईरान है और अफगानिस्तान, वहाँ से इसका आयात किया जाता था। और सोने का जो आयात होता था वह आपके अपने भारत में जो है कर्नाटक से होता था। तो यह दोनों स्टेटमेंट आपके सही हैं। इसका जो ऑप्शन सी है वो आपका सही है। निम्नलिखित विदेशी यात्रियों को उनके भारत आने के कालक्रमानुसार व्यवस्था आपको करना है। William Hawkins, Ralph Fitch, sir Thomas Roe, Nicholas Downton. इसके लिए चार विकल्प दिए, आप लोग विकल्प पढ़ लीजिए। फिच जो है यह भारत में पंद्रह सौ तिरासी में आए थे। हॉकिंस जो है यह 1608 में आए थे।
और यह जो है जहांगीर से बातचीत के लिए आगरा की यात्रा भी की थी और जहांगीर ने जो है इन्हें इंग्लिश खां की उपाधि भी दी थी और यह जो है हेक्टर नामक जहाज से आए थे। कई बार परीक्षाओं में यह प्रश्न पूछा गया है। थॉमस रो जो है यह भारत में वर्ष 1615 में आए थे, 1615 में आए थे। और निकोलस जो भारत में आए थे वह 1614 से 15 मध्य आए थे, 1614-15 में आए थे। तो इस प्रकार जो है इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन ए जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। सबसे पहले रॉल फिच आए थे, फिर विलियम हॉकिंस आए थे, फिर निकोलस डाउन्स आए थे और सबसे अंतिम में जो आपके सर थॉमस रो आए थे। आए थे हैं अगला प्रश्न लोग, हड़प्पा सभ्यता में मिट्टी के बर्तनों पर सामान्यतः किस रंग का उपयोग हुआ था? नीला, लाल, काला या पीला? तो हड़प्पा सभ्यता में मिट्टी के जो बर्तन बनाए गए थे उनमें जो उपयोग हुआ था कलर का वह रेड कलर का उपयोग हुआ था। तो इसका जो ऑप्शन बी है वो आपका सही है। यहाँ पर दो स्टेटमेंट दिया गया है, आपको सही स्टेटमेंट के चुनाव करना है। आरंभिक नगरों का विकास गंगा व इसके सहायक नदियों के किनारे हुआ था। भारत में चिश्ती आदेश की स्थापना ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने की थी। विकल्प आप लोग पढ़ लीजिए। आरंभिक नगरों का जो विकास हुआ था गंगा की सहायक नदियों के किनारे नहीं हुआ था, बल्कि सिंधु की सहायक नदियों के किनारे हुआ था। और जैसा कि हम लोग जानते हैं सिंधु की जो सहायक नदियां हैं इनमें झेलम, रावी, ब्यास, सतलज जो है ये प्रमुख नदियां हैं। इन्हीं नदियों के किनारे जो है आरंभिक नगरों का विकास हुआ था। दूसरा जो स्टेटमेंट है वह आपका सही है। भारत में जो है चिश्ती आदेश की जो स्थापना की थी वह ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने की थी। तो इसका जो दूसरा जो स्टेटमेंट है वो आपका सही है। इसका जो केवल बी है वो आपका सही है। इसी प्रकार से अन्य सूफी सिलसिले थे जिनमें आपका सुहरावर्दी था, जिसकी स्थापना जो है शेख शहाबुद्दीन सुहरावर्दी ने की थी। इसी प्रकार से नक्शबंदी की जो शुरुआत है वो ख्वाजा बहा बहाउद्दीन नक्शबंद ने की थी। और एक आपका कदरिया है, कदरिया जो शुरुआत है वह शेख अब्दुल कादिर गिलानी ने इसकी शुरुआत की थी चौदहवीं शताब्दी में। तो इस प्रकार जो है इसका जो दूसरा जो स्टेटमेंट आपका सही है। आप लोग अपने कॉपी पर जो है नंबरिंग कर लिया करिए ये इस प्रकार से। फिर आपको प्रश्न जब तक पढ़ा जाए आप लोग पूरा प्रश्न पढ़ के जो है अपना उत्तर वहाँ पर लिख लिया करिए। फिर आपको उसको व्याख्या के अनुसार आपको बता दिया जाएगा इसका आंसर कौन सा है। तो आप लोग डेली जो है इस प्रकार से टेस्ट दे सकते हैं और फिर अपना मूल्यांकन वहाँ पर कर सकते हैं कि आज आपने जितने क्वेश्चन सॉल्व किए उनमें से आपके कितने सही हो रहे हैं, कितने गलत हो रहे हैं। तो डेली एक छोटा-छोटा आप लोग क्विक टेस्ट इस प्रकार से दे सकते हैं और आपको फुल लेंथ टेस्ट भी बाद में कराया जाएगा, तो उसकी तैयारी आप लोग बेहतर हो जाएगी उससे। अशोक का कांधार से प्राप्त अभिलेख निम्नलिखित में से किन लिपियों में लिखा गया है? ऑप्शन आप लोग पढ़ लीजिए।
अशोक के जो अभिलेख प्राप्त हुए हैं कांधार से, वह जो है यूनानी और अरेमाइक लिपि में लिखा गया है। इसका जो ऑप्शन डी है वो आपका सही है। अशोक के जो अभिलेख प्राप्त हुए हैं उनमें जो है प्राकृतिक, यूनानी, अरेमाइक लिपियों में प्राप्त हुए हैं, लेकिन यह जो कांधार से विशेष रूप से प्राप्त हुआ है उसकी जो लिपि रही है वो यूनानी और अरेमाइक रही है। और इसकी जो खोज है वह वर्ष उन्नीस सौ अट्ठावन में इसकी खोज की गई थी कांधार से प्राप्त अभिलेख की, जो यूनानी और अरेमाइक लिपि में लिखा गया है। आपको सुमिलित करना है महदहा, बुर्जहोम, हल्लूर और पयमपल्ली। यहाँ पर राज्य दिए गए हैं जम्मू जम्मू कश्मीर, कर्नाटक, उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि महदहा जो है यह आपके उत्तर प्रदेश में है और उत्तर प्रदेश के यह जो है प्रतापगढ़ में है, ये आपके प्रतापगढ़ में है। बुर्जहोम ये आपके कश्मीर में स्थित है, हल्लूर यह आपके कर्नाटक में स्थित है और पयमपल्ली आपके तमिलनाडु में स्थित है। इस प्रकार जो है तीन एक दो और चार, तीन एक दो और चार ये आपके ऑप्शन बी में दिया गया है। महदहा उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ में, बुर्जहोम ये आपके कश्मीर में, हल्लूर कर्नाटक में और पयमपल्ली आपके तमिलनाडु में स्थित है। आपको बताना है किसने जो है भारतीय समाज को सात वर्गों में विभाजित किया था, स्ट्रेबो, प्लिनी, एरियन या मेगस्थनीज। तो भारतीय समाज को पांच वर्गों में विभाजित किया था मेगस्थनीज ने, और यह जो है जानकारी प्राप्त होती है, इन्होंने पुस्तक लिखी है इंडिका, इंडिका में इसका जो है वर्णन है। इनमें आपका दार्शनिक, किसान, सैनिक, चरवाहे, कारीगर, निरीक्षक और पार्षद जो है शामिल थे। और मेगास्थनीज जो है चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में जो है भारत आया था। तो इसका जो ऑप्शन डी है वो आपका सही है। आपको बताना कौन जो है नूर जहां की जुंटा का सदस्य नहीं था, इतिमादुद्दौला, आसफ खां, महाबत खां या खुर्रम। नूर जहां ने अपने परिवार के सदस्यों का एक समूह बनाया था जिसे जुंटा कहा जाता था, और इसमें जो है गयास बेग, आसफ खां, इतिमादुद्दौला, खुर्रम शामिल थे। इसमें जो है महाबत खान नहीं शामिल थे। तो इसका जो ऑप्शन सी है वो आपका सही है। नूर जहां जो है यह जहांगीर की पत्नी थी और इनका जो पहले जो नाम हुआ करता था वह आपका मेहरुन्निसा इनका पहले का नाम हुआ करता था। इसका जो ऑप्शन सी है वो आपका सही है। समाहर्ता नामक अधिकारी का कार्य क्या था? राज्य का खजाना सुरक्षित रखना, कर निर्धारण, सुरक्षा आश्वासन या पत्र व्यवहार करना। मौर्य प्रशासन में यह जो है सबसे बड़े अधिकारियों में से एक होता था और समाहर्ता का जो कार्य होता था वह सभी तरह के स्रोतों से कर जमा करने की जो है निगरानी करता था। तो इसका जो ऑप्शन बी है वो आपका सही है। समाहर्ता जो है यह कर निर्धारण करने वाला अधिकारी होता था। इसका जो ऑप्शन बी है वो आपका सही है।
निम्न यूरोपीय शक्तियों ने भारतीय व्यापार में समय समय पर प्रवेश किया था। आपको उनके जो है प्रवेश के सही तिथिक्रम निर्धारित करना है। अंग्रेज, डच, फ्रांसीसी और पुर्तगाली। आपको जो है कालक्रम के अनुसार जो है सजाना है। जिस प्रकार से आप लोगों ने देखा होगा कि आर ओ आर ओ में इस प्रकार से बहुत से प्रश्न देखने को मिले थे, उसी प्रकार के प्रश्नों की आप लोगों को प्रैक्टिस कराई जा रही है। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि सबसे पहले जो है पुर्तगाली आए थे भारत में, इसके बाद डच आए थे, फिर आपके अंग्रेज आए थे और अंत में जो है फ्रांसीसी आए थे। सबसे पहले पुर्तगाली आए थे, फिर डच आए थे, फिर आपके अंग्रेज आए थे और अंत में फ्रांसीसी आए थे। तो इस प्रकार जो है इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। यहाँ पर चार पुस्तकें दी गई हैं, आपको पहचानना है कौन सी पुस्तक जो है हर्षवर्धन ने नहीं लिखी है। प्रियदर्शिका, अमुक्त माल्यदा, नागानंद, रत्नावली। हर्षवर्धन ने टोटल जो है तीन पुस्तकें इन्होंने लिखी थी, जिनमें प्रियदर्शिका, नागानंद और रत्नावली जो है इसमें शामिल है। अमुक्त माल्याद जो पुस्तक है यह विजय साम्राज्य के शासक थे कृष्णदेव राय, कृष्णदेव राय ने लिखी थी और इन्होंने जो है तेलुगु में इसे लिखी थी अमुक्त माल्यदा को। तो इसका जो ऑप्शन बी है वो आपका सही है। यहाँ पर आपको पहचानना कौन जो है सही सुमिलित नहीं है। एक तरफ अभिलेख है, दूसरी तरफ शासक दिए गए हैं। नासिक गौतमी पुत्र सातकर्णी, हाथी गुम्फा खारवेल, भीतरी पुलकेशिन द्वितीय, गिरनार रुद्रदामन प्रथम। नासिक जो अभिलेख है यह गौतमी पुत्र सातकर्णी संबंधित है। हाथी गुम्फा जो है ये खारवेल संबंधित है और खारवेल जो है यह कलिंग शासक था और यह आपके उड़ीसा में स्थित है, उड़ीसा में स्थित है। इसी प्रकार से गिरनार जो है यह रुद्रदामन प्रथम संबंधित है और यह आपके जूनागढ़ में स्थित है, जूनागढ़ में स्थित है। भीतरी जो अभिलेख है यह पुलकेशिन द्वितीय से नहीं संबंधित है, बल्कि यह गुप्त शासक स्कंदगुप्त संबंधित है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। और भीतरी जो अभिलेख है यह उत्तर प्रदेश के गाजीपुर जिले में स्थित है। इसका जो ऑप्शन सी है वो आपका सही है। बराबर गुफाओं के संदर्भ में यहाँ पर दो स्टेटमेंट दिया गया है। इसका निर्माण सम्राट अशोक ने करवाया था और इन गुफाओं में बौद्ध मूर्तियों के अलावा हिंदू और जैन मूर्तियां भी हैं। केवल एक सही है, केवल दो सही, दोनों सही है, ना तो एक सही ना ही दो सही है। बराबर गुफाओं का जो निर्माण है वह अशोक ने कराया था और इन गुफाओं में जो है गौतम बुद्ध की मूर्तियां मिलती हैं, साथ में जो है हिंदू और जैन धर्म की जो है ये भी मूर्तियां मिलती हैं। तो इसके जो दोनों स्टेटमेंट आपके सही हैं। और बराबर गुफाएं जो है यह बिहार के जो है जहानाबाद एक जिला है वहाँ पर ही मिलती हैं। और यह जो गुफाएं हैं यहाँ पर चार गुफाओं के एक समूह है, जिनमें कर्ण चौपार, लोमस ऋषि, सुदामा, विश्वकर्मा ये सभी यहाँ पर गुफाएँ हैं। इसका जो ऑप्शन सी है वो आपका सही है। और इन गुफाओं जो है चट्टानों को काट कर बनाया गया है, बराबर गुफाओं जिसका निर्माण अशोक ने करवाया था। दो स्टेटमेंट यहाँ दिए गए हैं, आपको सही स्टेटमेंट की पहचान करनी है। इतिमादुद्दौला का मकबरा आगरा में गंगा किनारे स्थित है। हुमायूं के मकबरे के मुख्य वास्तुकार मीरा मिर्जा गियास थे। इसके लिए ऑप्शन दिया गया, आप लोग ऑप्शन पढ़ लीजिए। जल्दीबाजी में प्रश्न बहुत लोगों का गलत हो सकता है और ध्यान देंगे आप लोग तो परीक्षा में जो है इसी प्रकार से आप लोग बच सकते हैं अपने सही आंसर चूज करने में। मकबरा जरूर इतिमादुद्दौला का जो मकबरा है आगरा में जरूर है, लेकिन आगरा जो है ये गंगा नदी किनारे नहीं स्थित है, बल्कि यह जो है आपके यमुना नदी किनारे स्थित है। इसका आप लोग ध्यान देना है। तो जो पहला स्टेटमेंट वो आपका गलत हो जाएगा, क्योंकि आगरा जो है यमुना नदी किनारे स्थित है, गंगा नहीं। दूसरा जो स्टेटमेंट वो आपका सही है, हुमायूं के जो मकबरा के जो मुख्य वास्तुकार थे वह मिराक मिर्जा गालिब थे, तो ये आपका सही हो जाएगा। और यह जो है दिल्ली में स्थित है हुमायूं का मकबरा, दिल्ली में स्थित है हुमायूं का मकबरा, और इसे जो है वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थल में जो है शामिल किया गया था। और लाल बलुआ पत्थर का प्रयोग जो है सर्वप्रथम इसी मकबरे में प्रयोग किया गया था। तो केवल जो है इसका दूसरा जो स्टेटमेंट आपका ये आपका सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। जहांगीर के शासनकाल में कुछ चित्रकारों ने मुगल चित्रकारी के क्षेत्र में विशेष शैलियों में निपुणता हासिल कर ली थी। इसके संदर्भ में आपको सही स्टेटमेंट पहचान करनी है। तीन स्टेटमेंट दिया गया है। मंसूर जानवरों और फूलों के चित्र बनाने में निपुण थे। अबुल हसन एक छवि चित्रकार थे। गोवर्धन साधु संतों, संगीतज्ञों और फकीरों के चित्र बनाने में जो है निपुण थे। इसका विकल्प दिया, आप विकल्प पढ़ लीजिए। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि मुगल काल में जो है चित्रकला जो सर्वोच्च स्थान प्राप्त की थी वो जहांगीर के शासनकाल में ही प्राप्त की थी। परीक्षा में सीधे जो है यह जो नाम दिए गए हैं इनको ही दे सकता है, गोवर्धन, अबुल हसन और मंसूर। यह किसके शासनकाल में रहते चित्रकार थे? तो ये आपके जहांगीर के शासनकाल में चित्रकार थे। और मंसूर जो जानवर और फूलों के चित्र बनाने में निपुण थे। अबुल हसन एक छवि चित्रकार थे और गोवर्धन जो है यह साधु संतों, संगीतज्ञों और फकीरों के चित्र बनाने में जो है आपके निपुण थे। तो यह जो तीनों स्टेटमेंट आपके तीनों आपके सही हैं। और जैसा कि हम लोग जानते हैं जहांगीर जो है वह स्वयं एक उत्कृष्ट चित्रकार था। और जहांगीर ने जो है पांचवें जो सिख गुरु थे अर्जुन सिंह, उनको जो है मरवा दिया था। आए थे अगला प्रश्न लोग। भारत के इतिहास के संदर्भ में कुछ घटनाएँ दी गई हैं। इन घटनाओं को जो है कालक्रम के अनुसार जो है व्यवस्थित करना है। पुलकेशिन प्रथम द्वारा चालुक्य वंश की स्थापना, भारत में हर्षवर्धन का शासन, मोहम्मद बिन कासिम द्वारा सिंध पर सफल आक्रमण, शिशुनाग वंश की स्थापना। विकल्प आप लोग देख लीजिए।
शिशुनाग वंश की जो स्थापना की गई थी वह लगभग 413 ईसा पूर्व में की गई थी। मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध पर जो सफल आक्रमण किया था वह 712 ईस्वी में सिंध पर आक्रमण किया था और उस समय जो है सिंध पर दाहिर का शासन था, दाहिर का जो है शासन था। भारत में जो है हर्षवर्धन जो शासन रहा है वह 606 से छः सौ सैंतालीस तक रहा है। और पुलकेशिन प्रथम द्वारा चालुक्य वंश की स्थापना की गई थी वह पाँच सौ तिरालीस ईस्वी में की गई थी। तो इस प्रकार जो है सबसे पहले जो आपका शिशुनाग वंश की स्थापना आएगी, फिर पुलकेशिन प्रथम द्वारा चालुक्य वंश की स्थापना आ जाएगा, फिर आपका भारत में हर्षवर्धन का शासन आ जाएगा और अंत में आपका मोहम्मद बिन कासिम द्वारा सिंध पर सफल आक्रमण आ जाएगा। इस प्रकार इसका जो ऑप्शन डी है वो आपका सही आ जा, हो जाएगा। आप लोग एकदम फैक्ट को रिवीजन करते रहिए क्योंकि परीक्षा में जो है आपके फैक्ट सबसे मैक्सिमम देखने को मिलते हैं। गंगा और सोन जैसी नदियों, नदियां प्राचीन भारत में नामक महाजनपद से होकर बहती थी। आपको बताना है वह कौन सा महाजनपद था? कंबोज, कोसल, मगध या मत्स्य। गंगा और सोन जैसी जो नदियां हैं प्राचीन भारत में, यह मगध नामक महाजनपद से होकर बहती थी। इसका जो ऑप्शन सी है वो आपका सही है। जैसा कि हम जानते हैं कि महाजनपदों की जो कुल संख्या आपकी 16 है और इनमें जो है सबसे महत्वपूर्ण महाजनपद हुआ करता था आपका मगध हुआ करता था। इसका जो ऑप्शन सी है वो आपका सही है। तुलसीदास ने रामचरितमानस किसके शासनकाल के दौरान लिखी है? परीक्षा में यही प्रश्न घुमा के पूछा है, यहाँ पर रचना से कोई मतलब नहीं, आपको यह बताना है ये किसके जो है समकालीन थे। इस प्रकार से ही प्रश्न पूछा सकता है क्योंकि रचना यहाँ पे दे ही दी गई है। आपको यह बताना है कि तुलसीदास किसके समकालीन थे, जहांगीर, अकबर, राम राय या किस देव राय। तो तुलसीदास ने जो है रामचरितमानस की रचना की थी और इनके जो समकालीन थे वो आपके अकबर थे। इसका जो ऑप्शन बी है वो आपका सही है। अकबर जो है यह तुलसीदास के समकालीन थे। यहाँ पर एक तरफ राजा दिया गया, दूसरी तरफ राज्य दिया गया। आपको जो है सूची एक को सूची दो से मिलान करना है। कौन सा राजा किस राज्य का जो है राजा हुआ करता था? चंद, प्रद्योत, उदयन, प्रसेनजीत, अजातशत्रु, मगध, वत्स, अवंती और कोसल। चंद प्रद्योत ये आपके अवंती का राजा हुआ करता था। उदयन जो है यह वत्स का, प्रसेनजीत ये आपके कोसल का राजा था और अजातशत्रु जो है आपके मगध का राजा था। चंद प्रद्योत यह अवंती का, उदयन वत्स का, प्रसेनजीत कोसल का और अजातशत्रु आपके मगध का राजा हुआ करता था। तो इस प्रकार जो है इसका जो ऑप्शन सी है वो आपका सही है।
भारत में ब्रिटिश शासन के दौरान निम्नलिखित राज्यों के विलय का क्रम आपको सजाना है। तीन राज्य दिए गए हैं, झांसी, संबलपुर, सतारा। और डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स व्यक्तिगत का सिद्धांत जो डलहौजी ने शुरू किया था, और डलहौजी जो कार्यकाल रहा वो अठारह सौ अड़तालीस से लेकर अठारह सौ छप्पन तक इसका कार्यकाल रहा। इसने जो है व्यक्तिगत का सिद्धांत शुरू किया था और इसके अनुसार जो है सबसे पहला जो इसका शिकार हुआ था वो सतारा हुआ था वर्ष 1848 में। फिर संबलपुर जो है इसका जो दूसरा इसका शिकार होता है और झांसी जो आपका अठारह सौ तिरपन में होती है। तो सबसे पहले जो है सतारा, फिर इसके बाद संबलपुर और अंत में आपका झांसी आएगा। तो इसका जो ऑप्शन सी है वो आपका सही है। आप लोगों को वीडियो कैसी लग रहा है आप लोग जरूर बताइएगा। आप लोग वीडियो देखने से पहले जो है आप लोग अपने कॉपी में इस प्रकार जो है नंबर करके ए बी सी जैसे भी आपको जो आंसर लगता हो आप लोग इसको देखते रहिए और अंत में जैसा व्याख्या बताई जा रही है उसी हिसाब से अपना आंसर सही या गलत करते रहिए। और टोटल जो मूल्यांकन आप लोग करते रहिए कि 20 में आपके कितने सही होते हैं, किसी के 15 होंगे, किसी के 18 होंगे, आप लोग डेली अपना मूल्यांकन कर सकते हैं। वीडियो आपको कैसा लगा आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।